hello everyone, मैं हूँ Sudha Tiwari और आपका मेरे चैनल spicy Aroma पर स्वागत है। आज जो रेसिपी है बहुत ही healthy laddu की रेसिपी है। रेनी सीज़न में, विंटर सीज़न में इस लड्डू को महीनों बना के रख सकते हैं और अपनी हेल्थ को मेंटेन कर सकते हैं। ये laddu recipe मैंने अरारोट का आटा, मखाना का पाउडर, घी, देसी घी और गुड़ के साथ मिक्स करके बनाया है और इसमें बहुत सारे सीड्स और ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, जिससे ये लड्डू बहुत ही हेल्दी है। और सारी चीज़ों की इंट्रोडक्शन और इसके बेनिफिशियल फैक्ट क्या हैं, सारी डिटेल इसमें आगे वीडियो में है, तो बिल्कुल एंड तक बने रहिए। ये laddu recipe खासकर बढ़ती उम्र के बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। उन्हें 1गिलास दूध के साथ 2लड्डू सुबह शाम दे सकते हैं। बहुत अच्छी ग्रोथ होगी, बहुत अच्छी हेल्थ, हेल्थ होगी और इम्यूनिटी बूस्ट होगा उनका, जल्दी सर्दी जुकाम नहीं होगा। और ये laddu recipe जो लेडीज़ प्रेग्नेंट हैं उनके लिए बहुत ताकतवर लड्डू है, या फिर जो माँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, फीड कराती हैं, तो इस लड्डू को खाने से उन्हें ताकत भी मिलेगी और उनका दूध भी ज़्यादा बनेगा, जिससे उनके बच्चों को दूध अच्छे से मिलेगा। चलते शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं अलसी दिखा रही हूँ, जिसे इंग्लिश में फ्लैक्स सीड कहते हैं। ये मार्केट से लेके आई हूँ मैं, बहुत फ्रेश मिलता है, बहुत साफ़ सुथरा मिलता है मार्केट में। तो 500 ग्राम है ये, तो कितना मैं लूँगी उतना बताऊँगी। ये रोस्ट करके इसका पाउडर बना के लड्डू के लड्डू में हम यूज़ करेंगे। और आजकल तो किसी भी ग्रोसरी शॉप में, किसी भी ड्राई फ्रूट की शॉप पे बहुत ईज़िली अवेलेबल रहता है। तो घर पे अगर आपको खेत से मिलता है तो ले सकते हैं, नहीं तो मार्केट से ईज़िली ला के रख सकते हैं और इसका इस तरह से लड्डू बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ निकाल के, बहुत छोटे-छोटे सीड्स होते हैं ब्राउन कलर के और टेस्ट तो बहुत लाजवाब होता है। अगर आप इसका भून के कोई भी रेसिपी बनाते हैं, इसका स्टफिंग पराठा भी बहुत अच्छा बनता है, बहुत ताकतवर होता है ये अलसी। तो पहले ज़माने में, जब पुराने ज़माने में बहुत चीज़ें गाँव में नहीं मिलती थी तो खेत में ये ईज़िली होता था। तो लोग, जो लेडीज़ होती थी, प्रेग्नेंट औरत को या फिर बच्चा पैदा होने के बाद माँ को ताकत देने के लिए इसके लड्डू बनाकर दिए जाते थे। तो बहुत हेल्दी होता है, इससे दूध भी ज़्यादा बनता है और माँ को ताकत भी मिलती है, जच्चा बच्चा के लिए, दोनों के लिए अच्छा रहता है। तो इस तरह से मैंने रोस्ट करके इसका पाउडर बना के इस तरह से रख लिया है। भूनना ज़रूरी है, जैसे ही चटकने लगे, हल्की सी सुगंध आने लगे, उस पॉइंट तक भून लेना है और ठंडा करके इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पर अलसी की जानकारी हो गई है। अब यहाँ पे मैंने अरारोट का आटा लिया है। अरारोट का आटा भी बहुत ही हेल्दी होता है, ये ग्लूटेन फ्री होता है और इसे भी इंक्लूड करें इस रेसिपी में, लड्डू में, जिससे इस लड्डू की ताकत और भी बढ़ जाएगी। अरारोट का आटा स्टार्च की तरह होता है, बट ये फाइबर और हेल्दी स्टार्च होता है। इस तरह की जड़ होती है, अरारोट की जड़ होती है जो ज़मीन के नीचे होती है, जो दिखा रही हूँ मैं इसकी पिक। इसी को सुखा के ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाया जाता है। बहुत चिकना पाउडर होता है, ये देखिए इस तरह का, और बहुत सफ़ेद होता है, मैदे से भी ज़्यादा ये सफ़ेद होता है। तो मार्केट में ईज़िली अवेलेबल रहता है, तो बस इसे ले लिया है।
नेक्स्ट है गुड़। यहाँ पे चीनी का यूज़ ना करें, अगर आपको हेल्दी गुड़, healthy laddoo बनाना है तो देसी गुड़ लिया है मैंने यहाँ पर। तो देसी गुड़ हेल्दी होता है, ऑर्गेनिक गुड़ लें, आजकल गुड़ भी बहुत ईजिली अवेलेबल रहता है, बहुत हेल्दी होता है। तो गुड़ यहाँ पे ले लिया है। अब यहाँ पर है मखाने की जानकारी दे रही हूँ। मखाना बहुत हेल्दी होता है, फाइबर रिच होता है, प्रोटीन और आयरन से भरपूर होता है, डाइजेशन को मेंटेन करता है, मोटापे को मेंटेन करता है, मोटापा इससे नहीं आता है, तो इसे लड्डू में ज़रूर शामिल करें। नेक्स्ट है देसी घी में बनाएंगे इसे। देसी घी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, आपकी स्किन के लिए देसी घी, गाय का देसी घी घर का शुद्ध बना हुआ हो तो और भी अच्छा है। स्किन, बालों के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा रहता है, तो इसे इंक्लूड करेंगे। लड्डू हम देसी घी में बनाएंगे। अब चलते हैं लड्डू को बनाने के प्रोसेस, प्रोसेस में, लेकिन इसमें जो ड्राई फ्रूट्स मैं डाल रही हूँ उसकी भी जानकारी देती रहूँगी। यहाँ पे एक कढ़ाई रख ली है जिसमें एक टेबल देसी घी डाला है और इसमें हम हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा बादाम है, मतलब एक से डेढ़ मुट्ठी आप बादाम डाल सकते हैं। हल्का सा कलर चेंज होने तक, रोस्ट होने तक बादाम को भून लेंगे। बादाम भी विटामिन और प्रोटीन से भरपूर होता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। तो बस यहाँ पे भून लिया है, इसे बाहर निकाल लेते हैं। अब इसी घी में थोड़े से काजू को भून लेंगे हम। काजू में भी सेम बादाम की तरह ही बेनिफिशियल फैक्ट होते हैं, ये भी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और प्रोटीन विटामिन से भरपूर होता है। तो बिल्कुल ऐड करना है सारे ड्राई फ्रूट्स को, किसी भी तरह का लड्डू बनाते हैं तो मीडियम फ्लेम पे हल्का सा कलर चेंज होने तक काजू को भी भून लेंगे और जैसे ही हल्का सा कलर चेंज हो तो बस उसी पॉइंट तक भूनना है और इसे ही मैंने बाहर निकाल लिया है। तो जो भी थोड़ा सा अभी घी बचा है इसमें डाल लेंगे पिस्ता को। पिस्ता भी आप देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं देख के, दो से तीन बड़े चम्मच आप ले सकते हैं, मैंने दिखाया है वन फोर्थ कप आप ले सकते हैं। तो हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे भी भून लेना है। जनरल सी बात है कि ड्राई फ्रूट सभी जानते हैं कि हेल्दी होता है, तो बस आपको ऐड करना है। बच्चों को खिलाने के लिए ड्राई, ड्राई फ्रूट्स बहुत ज़रूरी होते हैं। बिल्कुल लड्डू बना के रखें और बढ़ती उम्र के बच्चों को ज़रूर खिलाएं। यहाँ पे मैंने मेलोन का सीड्स लिया है, जो मोटा वाला मेलोन होता है ना, उसका सीड्स। तो ये तो हमें ग्राइंड नहीं करना है, लेकिन हल्का सा जो घी बचा था कढ़ाई में उसी में हल्का सा चटक जाने तक इस, जब ये पक जाता है तो हल्का सा फ्लफ़ी फूल सा जाता है, तो उस पॉइंट तक हमें इसे भून लेना है और बाहर निकाल लेना है। बट इसे हमें एज it is ही लड्डू में मिक्स करना है, इसका पाउडर नहीं बनाना है। इसके साथ ही यहाँ पे तिल को फ्राई करूँगी मैं। तो तिल के लड्डू भी बहुत अच्छे होते हैं, तिल वो अपने आप में बहुत ही ताकतवर होता है, तो ज़रूर इसमें ऐड करेंगे। तो जितना मोस्टली आप चीज़ें घर पे हो या ला सकते हैं उतना ऐड कर सकते हैं। कुछ चीज़ें आप अगर स्किप करना चाहें, नहीं मिल रही मार्केट पे या घर पे अवेलेबल नहीं है, तो वो चीज़ें आप स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन ख़ास ये अलसी का आटा, अलसी का पाउडर, अरारोट का आटा, गुड़, देसी घी, ये चीज़ें ज़रूरी हैं।
और ड्राई फ्रूट्स अपने मनपसंद के हिसाब से डाल सकते हैं, मखाना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने एक कप से ज़्यादा थोड़ा सा मखाना ले लिया है और इसको भी क्रिस्पी होने तक भून लेना है। तो यहाँ पे ये क्रिस्प हो चुका है और इसके लिए मैंने एक टेबल स्पून घी एक्स्ट्रा डाला था। ये एब्जॉर्ब करता है घी को, तेल को, तो भून लिया है, इसे भी अलग से निकाल के रख लिया है। तो ठंडा करके ही हमें ग्राइंड करना है। अब यहाँ पे चार से पाँच टेबल स्पून मैंने देसी घी और डाल दिया है और जिसमें हम अरारोट का आटा भुनेंगे। तो भुनना ज़रूरी है अरारोट के आटा को। यहाँ पे अरारोट का आटा मैंने एक कप लिया है, एक कप से थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं आप। इसे हमें लो फ्लेम पे 10 से 12 मिनट लगेंगे भुनते हुए। तो लो टू मीडियम फ्लेम रखना है और चलाते हुए लगातार भुनना है, बीच में बिल्कुल छोड़ना नहीं है। तो हल्का सा कलर चेंज होता है जब हम भुनते हैं इसे और हल्की सी सौंधी सी महक आने लगती है जब ये भुन जाता है। उस पॉइंट तक भून लेना है, 10 से 12 मिनट इसे लगते हैं भुनने में। अच्छा, मैंने सारी चीज़ों की जानकारी दे दी है और बस यहाँ पे सारी तैयारी हो चुकी है। अब जितने भी हमने ड्राई फ्रूट्स भुने थे उसको ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पे पिस्ता, बादाम, काजू को मिक्स करके ड्राई हमने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। कुछ दरदरा रहेगा, कुछ पाउडर बन जाएगा, तो ऐसे ही कंसिस्टेंसी के साथ हमें इसे ग्राइंड कर लेना है बड़े वाले जार को लेके। तो यहाँ पे पिस्ता, बादाम और काजू का पाउडर हमें मिल चुका है। अब यहाँ पर हम मखाना को ग्राइंड करेंगे। मखाना को भी दरदरा ही ग्राइंड करना है, बहुत महीन पाउडर नहीं बनाना है। कुछ पिस जाएंगे, कुछ हल्के से इधर उधर साबुत रह जाएंगे, तो उसको वैसे ही रहने देना है। तो यहाँ पे मखाना को भी पीस कर इसी एक बड़ी सी परात लेंगे, बड़ा सा मिक्सिंग बॉल लेंगे जिसमें आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर सकें। अभी मैंने एक टेबल स्पून इलायची पाउडर डाला है और यहाँ पर भुना हुआ तिल और मेलोन सीड यानी खरबूज के बीज डाल दिए हैं। अब यह है अरारोट, सॉरी, ये है अलसी का पाउडर जिसे भूनकर मैंने पाउडर बना लिया है, पहले से ही बना के रखा था। ये डेढ़ कप के लगभग हम डालेंगे इसमें और मिला देंगे भुना हुआ अरारोट का आटा। सारी चीज़ों को अच्छे से कंबाइन करेंगे, वेल मिक्स करेंगे ताकि सब चीज़ें एक अच्छे से मर्ज हो जाए एक दूसरे में। अब आपको थोड़ा सा देसी घी एक्स्ट्रा डालना है, उतना डालना है कि मिक्स करने के बाद ये बध जाए, मतलब आप मुट्ठी में लें तो एक शेप ले लें, उतना देसी घी डालना है। तो मैंने यहाँ पे तीन टेबल स्पून देसी घी और डाला है और मैं दिखा रही हूँ कि उतना देसी घी है कि ये देखो इस तरह से बध रहा है मुट्ठी में और बहुत घी भी नहीं है। आप मेरा हाथ बिल्कुल ड्राई देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल भी घी एक्स्ट्रा नहीं दिख रहा है कि बहुत घी वाला लड्डू बन रहा है। तो उस हिसाब से डालें कि बहुत घी भी ना हो जाए लेकिन आपका लड्डू आराम से बने, ये बदने के फॉर्म में आ जाए पाउडर। अब यहाँ पे दो जो पीस होते हैं देसी गुड़ के वो ले रही हूँ, मतलब आप एक कप घी ले सकते हैं तोड़, सॉरी एक कप गुड़ ले सकते हैं तोड़ के, उससे कम ही ले, मैंने मीठा कम बनाया है। आप थोड़ा सा मीठा ज़्यादा अगर लेते हैं तो तीन पीस ले लें, नहीं तो मैंने इस देसी गुड़ के दो पीस लिए हैं। तोड़ लेंगे कढ़ाई में और बिल्कुल तीन से चार टेबल स्पून ही पानी डालेंगे और मेल्ट होने देंगे। इसको छान लेना है क्योंकि देसी गुड़ में थोड़ा सा कचरा भी होता है, जैसे अभी एक थोड़ा सा कचरा निकला।
मीडियम फ्लेम पे अच्छा सा बॉयल आने देंगे। इसमें कोई एक तार, दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ इसे पकाना है थोड़ा सा। तो पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छा सा गाढ़ा बॉयल आने देंगे और पका लेंगे सिर्फ पाँच मिनट के लिए। गैस बंद कर दिया है। जैसे गैस बंद करें इसे छान लेना है और मिक्सचर में छानना है। छानने का पर्पस सिर्फ ये है कि इसमें जो भी कचरा हो, इम्प्योरिटीज़ हो, वो छन के अलग हो जाए। तो ध्यान रखें, जब ये मेल्ट होता है, पकाते हैं गुड़ को, चाशनी की तरह हो जाता है तो बहुत गर्म होता है। ज़रा सा भी हाथ पे पड़ा तो बहुत ज़्यादा जल जाएंगे, तो उस चीज़ की सावधानी रखें। तो अभी गुड़ का जो हमने सिरप तैयार किया वो काफ़ी गर्म है, तो पहले स्पैचुला से इसे मिक्स करेंगे। फिर जैसे ही आपके हाथ को सहने भर का हो जाए, फिर हाथ से रगड़ के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक बार गुड़ की चाशनी डालने के बाद हाथ से भी रगड़ के मिक्स करें ताकि जो इसकी मिठास है सारे पाउडर में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बस ये लास्ट प्रोसेस है हमारा, इसके बाद हमें लड्डू ही बनाना है। तो पहले ही हमने घी डाल दिया था जिससे ये लड्डू बनाने के फॉर्म में आ गया था पाउडर, जो मिक्सचर सारा था। तो चाशनी डालने के बाद तो और अच्छे से बनेगा और बहुत हेल्दी और बहुत स्वादिष्ट बनता है। इसमें कोई भी पानी का यूज़ नहीं किया है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप इसे महीनों स्टोर नहीं कर सकते हैं, बाहर रख के ही। अच्छा, यहाँ पे मैं किशमिश थोड़ा डाल रही हूँ। मम्मी बीच में आई और उन्होंने बोला कि भाई थोड़ा इसमें किशमिश भी डाल दो, उनको पसंद है। तो फिर मैंने ऐड किया कि चलो मम्मी बोल रही डाल देते हैं, ये भी ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी हो डालें। आप इसमें बहुत कुछ डाल सकते हैं ड्राई फ्रूट्स के हिसाब से, इसमें आप अखरोट भी डाल सकते हैं और भी किसी तरह की सीड्स आती हैं वो भी डाल सकते हैं। तो हल्का सा वन टीस्पून घी डाल के किशमिश को भी भून लेना है लो फ्लेम पे। जब किशमिश को हम रोस्ट करते हैं ना घी में, तो देखिए इस तरह कलर चेंज होता है और बहुत फूल सा जाता है। तो ये फूल गया है और कलर चेंज हो गया है, उस पॉइंट तक हमें इसे पका लेना है। तो बस ऐड कर दिया है मिक्सचर के साथ किशमिश को भी। बस एक बार किशमिश को भी ऊपर से नीचे करते हुए मिक्सचर के साथ मिक्स कर लेना है और इसके लड्डू बनाने शुरू कर देने हैं। अच्छा ज़्यादा सा मिक्सचर है, अगर घर में कोई और भी है तो हेल्प ले लें उनको लड्डू बनाने के लिए। जैसे मैंने और मेरी मम्मी ने मिलकर ये लड्डू को बांधा था। तो एक तो मैं आपको बांध के दिखा रही हूँ लड्डू, बहुत आसान है, ये देखिए, और इसका टेक्सचर और लुक देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। तो यहाँ पर सारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। दो लोगों की हेल्प ज़रूर ले लें ताकि जल्दी से आपके ये लड्डू बन जाएँ। तो चलिए इस रेनी सीज़न में और ठंडी के सीज़न में इस रेसिपी को ज़रूर बनिए, बनाइए। ये laddu recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आगे ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ पाने के लिए मिलती हूँ अगली वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye.